नमस्कार पूर्वी के किचिन में आपका स्वावत है। चीज बॉल्स हैं तो मैंने चीज क्यूब सोड़े से काटके रखे हैं। और हम इस पे कोट करने के लिए थोड़ा सा रवा लिया हुआ है। अगर चलिए हम देखते हैं कि हम कैसे बनाते हैं अपने चीज बॉल्स। पहले हम अपने आलू को इद्दम मैश कर लेंगे। उसमें क्लम्स ना रह जाएं। हमने अपने आलू को मैश कर लिया है। चलिए हम इसमें समान बिलाना शुरू करते हैं। बारी कटी हुई गाजर डालेंगे हम इसमें थोड़ी सी। थोड़ा सा शिम्ना मिर्ज डालेंगे। नमक आप थोड़ी कॉंटिटी में यूज करेंगे। क्योंकि आप औरिगानो यूज कर रहे हैं। उसमें भी नमक होता है। लाल मिर्च, थोड़ा सा औरिगानो, लैसुन आप जितनी कॉंटिटी में यूज करना चाहते हैं। बाइंडिंग के लिए इसमें 1 टेबल स्पून मैदर डालेंगे। और रवा डालेंगे। अब इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। सब चीजे मिक्स हो जाएं। हमारा सारा माटीरियल मिक्स करके मैश कर लिया अच्छे से अब इसके बॉल्स बनाएंगे। जिसमें अंदर चीज की फिलिंग करेंगे। उससे पहले हम अपने फ्लेम को अन कर देते हैं। अब अपने फ्लेम अन कर दिया है। जब तक हम अपने बॉल्स बनाएंगे तब तक आँच अच्छे से आ जाएगी। चलिए अब हम देखते हैं इसके हमें चीज बॉल्स कैसे बनाने हैं। छोटे छोटे राउंड बॉल्स बना लें आप। इसमें बीच में गड़्दा करके अंदर चीज रगतें। यह देखिए। और फिर उसको पैक करते हैं। यह देखिए। आपका बॉल्स बना लेंगे। हमारे बॉल्स सब मैंने सारे प्रिपेर कर लिए हैं। अब चलिए हम इसको फ्राय करते हैं। थोड़ी तेज आच में आप इसको डाले। बहुत आइस्ता। जब तक यह थोड़ी से पक ना जाएं इसमें कल्ची ना लगाएं। उपर से गी उचालते रहें। जिसे कि आप देख सकते हैं। यह थोड़े से पक चुके हैं। तो अब इसको पलटने की तरफ बढ़ते हैं। अब इसको पलटेंगे बहुत ही आराम से टूटे ना। और जब तक गोल्डन कलर के हो जाएंगे तब तक मुझे इसको फ्राय करना है। अब आप इसको इस तरफ से फ्राय होने दे। हमारे चीज बॉल्स अफ्राय हो चुके हैं। अब अपना फ्ले मौट करते हैं और अपने चीज बॉल को निकालना शुरू करते हैं। अब हम इसकी प्लेटिंग करना शुरू करते हैं। हमारे चीज बॉल्स तेयार हैं। अब आप इनको सर्फ कर सकते हैं। और आप यह देखें कितने चीज बॉल्स हो लिए इसमें। आपने मेरा वीडियो को इतना जादा अप्रिशियेट किया। ऐसे ही लाइक करते रहें। आप लोगों के लिए प्लीज लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। कितने कितना मेरा बूलें। ऑuchtियाएं कितरों टुक करते इसमें। कितने कितने किता उन्यवाद कितनी कितने। झाल झाल